मेरा आप सभी को सादर प्रणाम। मैं दीपिका आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने चैनल aapki Baithak में। तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 की, जिसमें अब कुछ ज्यादा दिन नहीं रह गए हैं। जी हाँ, कॉमनवेल्थ गेम्स 28 जुलाई से बर्मिंघम में शुरू होने वाले हैं, जिसके लिए भारत की तरफ से 215 एथलीट्स का कंटिंजेंट जा रहा है। वहीं बात करते हैं तो इसी बीच आर्चरी और शूटिंग इस बार के कॉमनवेल्थ गेम्स का हिस्सा नहीं है, जिसकी वजह से ज़रूर भारत को काफ़ी बड़ा झटका लगा। लेकिन उनके अलावा भी कुछ नामी और अहम खिलाड़ी हैं जो कि इस बार के कॉमनवेल्थ गेम्स के अंदर क्वालिफाई नहीं कर पाए ड्यू टू डिफरेंट रीजन। तो उन्हीं के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे, आप सभी को बताएंगे ऐसे top 8 Indian athletes जो कि आप सभी को इस बार के कॉमनवेल्थ गेम्स में नहीं नजर आएंगे। तो चलिए फिर अब उन एथलीट्स की बातें करते हैं।
तो सबसे पहले बैडमिंटन के अंदर आप सभी को two time Commonwealth Games champion Saina Nehwal नहीं नजर आने वाली है। जी हाँ, बीडब्ल्यूएफ टॉप 15 रैंकिंग्स के अंदर ना होने की वजह से, साथ ही साथ कॉमनवेल्थ के सिलेक्शन ट्रायल में ना हिस्सा लेने की वजह से वो इस बार आप सभी को नहीं नजर आएंगी। दूसरी ओर थॉमस कप के हीरो एच एस प्रणॉय भी आप सभी को नहीं दिखने वाले हैं कॉमनवेल्थ गेम्स के अंदर। आगे बढ़ते हैं तो बात करेंगे हम बॉक्सिंग की, जहां पर हमें एमसी मैरी कॉम भी कॉमनवेल्थ गेम्स में नहीं नजर आने वाली है। जी हाँ, कॉमनवेल्थ गेम्स के ट्रायल्स के दौरान वो इंजर्ड हो गई थी, जिसकी वजह से वो आप सभी को खेलती हुई नहीं नजर आएंगी। आगे बढ़ते हैं शॉटपुट की तरफ, जहां पर तजिंदरपाल सिंह तूर आप सभी को नहीं नजर आएंगे। वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप से पहले उन्हें ग्रोइन इंजरी हो गई, जिसकी वजह से न केवल एथलेटिक चैंपियनशिप में बल्कि अब कॉमनवेल्थ गेम्स में भी वो कम्पीट नहीं करने वाले हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे हॉकी की, जहां पर आपको स्टार स्ट्राइकर रानी रामपाल नहीं नजर आएंगी। जी हाँ, इंजरी होने के बाद वो पूरी फिटनेस गेन नहीं कर पाई, जिसकी वजह से उन्हें कॉमनवेल्थ गेम्स के अंदर भारतीय वुमेन हॉकी टीम के स्क्वाड में शामिल नहीं किया गया है। नेक्स्ट हम बढ़ते हैं डिस्कस थ्रो की ओर, जहां पर कमलप्रीत कौर भी आप सभी को नहीं दिखाई देंगी। उनके ऊपर अस्थायी सस्पेंशन होने की वजह से वो कॉमनवेल्थ गेम्स में कम्पीट करती हुई नहीं दिखाई देंगी। आगे बात करेंगे बॉक्सिंग की। बॉक्सिंग में एमसी मैरी कॉम के साथ साथ विकास कृष्ण भी आप सभी को कम्पीट करते हुए नहीं नजर आएंगे। जी हाँ, 2018 कॉमनवेल्थ गेम्स के गोल्ड मेडलिस्ट ने कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 के सिलेक्शन ट्रायल में हिस्सा नहीं लिया, जिसकी वजह से वो आपको नहीं नजर आने वाले हैं। अब बढ़ते हैं हम आखिरी खिलाड़ी की ओर, जो कि रहने वाले हैं long jumper Jeswin Aldrin. Jeswin Aldrin को कंसिस्टेंट फॉर्म ना होने की वजह से उन्हें कॉमनवेल्थ गेम्स के स्क्वाड के अंदर सेलेक्ट नहीं किया गया और वो कॉमनवेल्थ गेम्स को मिस करेंगे।
तो ये थे वो सारे खिलाड़ी जो कि इस बार आपको नजर नहीं आने वाले हैं कॉमनवेल्थ गेम्स के अंदर। ऐसा हो सकता है कि कुछ खिलाड़ी हमसे मिस हो गए हों। अगर ऐसा कोई और खिलाड़ी भी है तो आप उनको कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं, क्योंकि पॉसिबल नहीं है कि सारे खिलाड़ी को हम एक ही वीडियो में डाल पाएँ। हमने कोशिश करी है कि जितने भी टॉप एथलीट्स हैं उनको हम कंसीडर करें। बाकी आप अपने पसंद से जो भी अगर हमारी तरफ से कोई मिस हो गया है तो कमेंट्स में आप उसको बेझिझक उनका नाम लिख सकते हैं। तो चलिए फिर ये थी हमारी आज की वीडियो आप सभी के लिए। बाकी स्पोर्ट्स रिलेटेड अपडेट्स और कॉमनवेल्थ गेम से जुड़ी हर खबर जानने के लिए चैनल के साथ जरूर जुड़े रहें और उसको जरूर सब्सक्राइब कर दें। So thank you for watching the video.